नमस्कार दोस्तों, मैं गूगन सिंह आपके अपने YouTube channel study job today में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत बड़ी अपडेट, नागौर सेना भर्ती रैली। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि पल पल की हर अपडेट आपको मिल सके। आइए अब हम आपको सेना के द्वारा जारी न्यूज़ पेपर में वह इंफॉर्मेशन दिखाते हैं। अब नागौर में नहीं होगी सेना भर्ती। जोधपुर एआरओ में शामिल हुआ नागौर जिला। इससे पहले जयपुर जेडआरओ की ओर से करवाई जाती थी सेना भर्ती रैली नागौर जिले में। अब जोधपुर एआरओ में शामिल करने के लिए आर्मी हेडक्वार्टर भिजवाया था प्रस्ताव। अब मिली मंजूरी। अकेले नागौर जिले में सेना भर्ती में शामिल होने के लिए करीब अट्ठाईस हजार युवा आवेदन करते थे। कोरोना महामारी के चलते देश भर में लॉकडाउन लागू है। ऐसे में देश भर में होने वाली सभी भर्तियों व प्रतियोगी परीक्षाओं सहित बोर्ड परीक्षाओं को आगे बढ़ा दिया गया है। वहीं इस लॉकडाउन में नागौर के युवाओं के लिए सेना भर्ती को लेकर बुरी खबर है। नागौर में हर साल होने वाली सेना भर्ती रैली इस बार नागौर में नहीं होगी। नागौर सेना भर्ती रैली को जोधपुर एआरओ में शामिल कर लिया गया है, जबकि पहले यह भर्ती रैली जयपुर जेडआरओ की ओर से करवाई जा रही थी। ऐसे में सेना भर्ती की तैयारी करने वाले नागौर जिले के तमाम युवाओं को या तो जोधपुर या फिर जोधपुर एआरओ की ओर से जिस भी जिले में सेना भर्ती का आयोजन करवाया जाएगा वहां शामिल होना पड़ेगा। जयपुर जेडआरओ ने भिजवाया था प्रस्ताव। जोधपुर एआरओ में इससे पहले 10 जिले शामिल थे। अब नागौर जिले के शामिल होने के बाद 11 जिले हुए। नागौर जिले से होते थे अट्ठाईस हजार आवेदन भर्ती रैली में शामिल होने के लिए।
अब जोधपुर एआरओ में शामिल होने के बाद तिरसठ हज़ार तक आवेदन की संख्या पहुँच सकती है। अभी भी समय है, जनप्रतिनिधि प्रयास करें तो नागौर में भर्ती हो सकती है। कोरोना के चलते अभी तक राजस्थान के विभिन्न जिलों में होने वाली सेना भर्ती रैली को लेकर शेड्यूल जारी नहीं किया गया है। इस कारण अभी तक राजस्थान में कहीं भी सेना भर्ती के लिए आवेदन नहीं हो पाए हैं। इसीलिए अब भी समय है, यदि जनप्रतिनिधि नागौर सेना भर्ती रैली को नागौर में ही करवाने को लेकर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस तथा आर्मी हेडक्वार्टर दिल्ली में अपनी मांग रखें तो संभव है सेना भर्ती रैली नागौर में ही करवाई जा सके। यदि इस बार यह सेना भर्ती जोधपुर एआरओ के तहत होती है तो आगे से नागौर में सेना भर्ती रैली की उम्मीद कम ही रहेगी। नागौर ज़िले के अभ्यर्थियों को अपने गृह ज़िले को छोड़कर दूसरे ज़िले में सेना में शामिल होने के लिए जाना पड़ सकता है। के अभ्यर्थियों के लिए कहें तो यह बुरी खबर है, लेकिन सेना का, सेना में भर्ती होने का जोश जज्बा राजस्थान के युवाओं में कूट कूट कर भरा है। वो कहीं पर भी सेना भर्ती में शामिल होने के लिए जा सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।